काफी बच्चों के कुछ कुछ डाउट्स आ रहे हैं इसके अंदर। सर ये क्वेश्चंस लीव एनकैशमेंट या रेजिडेंशियल स्टेटस का, पहले हम आज का एजेंडा पूरा करें फिर हम डाउट पे आएंगे। हमने अभी तक capital gain में क्या क्या कर लिया सर? डेफिनेशन कर लिया। डेफिनेशन के बाद capital gain के अंदर हमने क्या देख लिया, कैपिटल एसेट्स किसे बोलते हैं। उसके बाद हमने देख लिया कि लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स क्या होता है और शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स क्या होता है। इसके बाद क्या देखा हमने सर? इसके बाद हमने कैलकुलेशन देख लिया, लॉन्ग टर्म वालों का कैसे होना है और शॉर्ट टर्म वालों का किस तरीके से कैलकुलेशन होगा। इसके बाद क्या देखा सर? 54 की सीरीज देख ली थी लास्ट क्लास में। सबसे पहले था 54। 54 में क्या था? घर खरीद के घर बेचना, घर बेचकर घर ही खरीदोगे, वो भी रेजिडेंशियल, तो एग्जेम्पशन मिल जाएगा। इसमें कंडीशन ये था कि आपका 2 करोड़ मैक्सिमम है और 2 ही घर खरीदना है। 54 बी क्या था हमारा? एग्रीकल्चर लैंड अगर आप बेचते हो तो अगर दोबारा एग्रीकल्चर लैंड खरीद लेते हो तो एग्जेम्पशन मिल जाएगा। कहाँ मिलेगा? 54 बी के अंदर। कंडीशन ये है जो जमीन है उस पर आपके पेरेंट्स 2 साल तक फार्मिंग का काम, खेतीबाड़ी करा हुआ होना चाहिए। और सर इसमें भी capital gain डिपॉजिट अवेलेबल था। नंबर 3 करा था 54 ई सी बॉन्ड का। अगर आप जो भी capital gain होता है कहीं से भी हो, वेदर कहीं भी जगह से हो, कोई भी एसएससी हो, वो अगर गवर्नमेंट का नोटिफाइड बॉन्ड एनएचआई, आरईसी और रेलवे के बॉन्ड्स में डाल देती है तो वो एग्जेम्पशन मिल जाएगा। मैक्सिमम लिमिट कितना है? 50 लाख। कब तक जमा करना है? 6 महीने के अंदर अंदर जमा करना है, लेकिन 5 साल से पहले रिडीम। इसी के तरह एक था 54 डबल ई। 54 डबल ई क्या कहता है? गवर्नमेंट के नोटिफाइड एसेट्स के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करना है, 3 साल रिडीमेबल है। यहाँ पे, यहाँ पे क्या था? 3 साल, मैक्सिमम लिमिट 50 लाख और 6 महीने के अंदर करना है। फिर देखा था हमने 54 डी, आपका गवर्नमेंट ने कंपलसरी एक्वायर कर लिया लैंड एंड बिल्डिंग, तो आपको कहीं भी लैंड एंड बिल्डिंग अगर आप लेते हो तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा, लेकिन आपका वही इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग होना चाहिए जिसपे 2 साल आपने काम किया हुआ होना चाहिए, तभी आपको उसके अंदर एग्जेम्पशन मिलने वाला है। इसके बाद था 54 डी के बाद 54 जी, जी के अंदर क्या था, आप शहर से फैक्ट्री हटाइए और ले जाइए गांव में, तो आपको प्लांट एंड मशीनरी और लैंड एंड बिल्डिंग का एग्जेम्पशन मिल जाएगा। और साथ के साथ वही कंडीशन है, 2 साल बाद, 1 साल पहले बनाने के लिए 3 साल एक्सेट्रा, ये सारी चीजें कॉमन चलेगा। 54 जीबी, 54 जीबी के जी ए, जी ए के अंदर क्या था सर कि आपका अपना कहीं भी आपका हो फैक्ट्री, उसको एस ई जेड में ले जाइए, तो वहां पे स्पेशल इकोनॉमिक जोन में ले जाएंगे तो आपको फिर से एग्जेम्पशन मिल जाएगा 54। अब यहाँ पे फर्नीचर भी इंक्लूड हो चुका है। अगला पॉइंट था हमारा जी ए, जी में, में कहता है कि सर, सॉरी 54 पहले एफ था, एफ में कहता है कि आपको घर के अलावा कुछ भी बेचिए और आपको रेजिडेंशियल हाउस खरीदना है तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, वो भी प्रपोर्शनेट बेसिस पे। क्या था प्रपोर्शनेट बेसिस पे हमारा? Capital gain divided by net sale consideration into में इन्वेस्टमेंट।
सर इसके बाद था हमारा 54 जीबी। 54 जीबी के अंदर क्या था, आप फिर से कोई भी एसेट्स बेचिए और गवर्नमेंट के बताए हुए इक्विटी में इन्वेस्ट कर दीजिए, यहाँ भी प्रोपोर्शनेट बेसिस पे मिलेगा। तो ये सारा का सारा हमारा था पहले 54। आज जो हम पढ़ने वाले हैं मेन पॉइंट है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, सेक्शन 55। इस सेक्शन को हम पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट भी है, लेकिन सवाल में करते हुए कभी आपको रियलाइज नहीं होगा कि इसका इंप्लीमेशन कैसे किया जा रहा है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन के बीच में ये आएगा ही आएगा। तो सर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का मतलब कई बार हमें प्रॉब्लम हो जाता है कि जो हम एसेट्स खरीदते हैं या जो एसेट्स हम सोल्ड कर रहे हैं, बेसिकली बात करूं जो एसेट्स हम सोल्ड कर रहे हैं, और सर कौन से एसेट्स की बात कर रहा हूं, कैपिटल एसेट्स, तो सर उसका बाइंग वैल्यू क्या ले, उसका कॉस्ट क्या कंसीडर करे, क्या उसका कॉस्ट जीरो मान ले, क्या उसका कॉस्ट मार्केट वैल्यू मान ले, क्या उसका कॉस्ट रियल कॉस्ट मान ले, उसका इंडेक्सेशन करने के लिए हमें कॉस्ट चाहिए, तो कॉस्ट किस तरीके से किया जाएगा वो देखेंगे। तो हम इसको तीन कैटेगरी में बांट देते हैं। मैंने हालांकि चार्ट पहले से ही टेन ईयर में इनकॉर्पोरेट कर रखा है, हम इसको तीन कैटेगरी में बांट देते हैं सर। <clears throat> ध्यान से देखिएगा, एक आपका इंटेंजिबल एसेट्स, एक एक करके करते जाएंगे, समझते जाएंगे। अब सर इंटेंजिबल एसेट्स की बात हो ही रही है तो इंटेंजिबल एसेट्स हमारे दो तरीके के हो सकते हैं। सर दो तरीके के कौन-कौन से इंटेंजिबल एसेट्स हो सकते हैं? या तो हो सकता है आपका सेल्फ जनरेटेड, या हो सकता है आपका परचेज्ड। सर इंटेंजिबल एसेट्स होता क्या क्या है? इंटेंजिबल एसेट्स हालांकि आपको पता है, मैंने लिस्ट भी दिया हुआ है, मैं नॉर्मली कुछ बता देता हूं इंटेंजिबल एसेट्स, जैसे गुडविल, जैसे पेटेंट, जैसे कॉपीराइट, जैसे सॉफ्टवेयर, जैसे फॉर्मूला, जैसे लूमार्स एंड एक्सेट्रा। मैं भी जब आऊंगा तो सारा लिखवा दूंगा। तो ये इंटेंजिबल एसेट्स, इसमें जैसे इंटेंजिबल एसेट्स बोलते हैं ना तो हमारे दिमाग में ख्याल आता है सबसे पहले गुडविल का, जो सबसे मेन हम पढ़ते आए हैं। सर अगर हम गुडविल की बात करें तो <coughs> गुडविल का मतलब है, एक तो मैं काफी टाइम से काम कर रहा हूं, जैसे मैं अभी क्लासेस ले रहा हूं शिक्षा धाम पे, बहुत बच्चे ज्वाइन हैं, आने वाले दस सालों में मेरी गुडविल बनेगी। अगर मैं अच्छा पढ़ाता रहा तो मेरे बिजनेस की गुडविल बनेगी। कल के दिन कोई भी चाहे तो बोलता है कि मुझे ब्रांच ओपन करना है, तो मैं उसे ब्रांच ओपन अपने नाम से तभी करने दूंगा जब मुझे वो कुछ पेमेंट करेगा अपने स्टूडेंट का शेयरिंग में, यानी मेरी गुडविल बनेगी। तो ये गुडविल मेरी मेहनत से, मैंने खरीदी नहीं है।
तो ये हो गया सेल्फ जनरेटेड। लेकिन मैं गुडविल को बेच जरूर सकता हूं। जैसे कि कोई आया बोला कि मुझे भी इस नाम से एक इंस्टीट्यूट ओपन करना है, तो आप बताइए आपका नाम यूज करने का क्या रहेगा, तो मैं उससे पैसे लूंगा। तो एक तरीके से मैंने अपनी गुडविल क्या करा, बेच दिया। तो goodwill is also part of capital assets. Goodwill बेचा जा रहा है, मैंने मान लेते पचास हजार रुपए का अपना गुडविल बेचा है। अब पचास हजार का जब गुडविल बेचा तो इसको हम क्या करेंगे, सेल्स मान लेंगे पचास हजार लेस क्या करते हैं, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। सर इस गुडविल को मैंने खरीदने में मैंने तो पैसे नहीं दिए, तो यानी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या माना जाएगा, जीरो। तो अगर आपका सेल्फ जनरेटेड कोई भी कैपिटल इंटेंजिबल एसेट्स है तो यहां पे आपको कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेना है नहीं। पहले ये वाला पॉइंट समझ में आ गया। लेकिन दूसरा ये हो सकता है कि मैंने गुडविल परचेज करा है, तो इन केस मैं गुडविल परचेज करूंगा तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा, एक्चुअल कॉस्ट, एक्चुअल कॉस्ट। पहले तो एक एक करके मैं पूछता जाऊंगा और एक एक करके मैं बताता भी जाऊंगा, आपको समझ में भी आता जाएगा। साथ के साथ मैं चार्ट भी कंपेयर करा दूंगा। मैंने रखा है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन सेक्शन पचपन, सेल्फ जनरेटेड क्या क्या होता है, tenancy right, route permit, loom hours, कुछ मैंने लिख दिए। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल होगा in case of acquired, then cost of acquisition shall be considered. पहले वाला पार्ट मैंने यहां थोड़ा डिफरेंट तरीके से कर दिया, क्योंकि बना बनाया टेबल में ना मैं बताऊं तो बनाया मैंने ही है, लिखा मैंने ही है, तो मुझे जब तक अच्छा नहीं लगता कि मैं अपने हाथों से लिख ना लूं और आप उस चीज को समझ ना लो। उसमें देखे हुए में तो मुझे पांच मिनट लगना है एक्सप्लेन करने में, लेकिन वो इतने अच्छे से समझ में नहीं आता है जब तक कि हम लिख के ना कर ले। तो यहां तक क्लियर है आपको? बताइए इस वाले पॉइंट्स में किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत है तो बता सकते हैं। पहले पॉइंट में एक एक करके हम आगे बढ़ेंगे। टेन ईयर में जो इंटेंजिबल एसेट्स है डायरेक्ट सेल्फ जनरेटेड है। अब सर अभी मैं डाउट के तो आप मुझे सिर्फ जो मैंने बताया है उसमें पूछ लीजिए, और जो टेन ईयर में क्वेश्चन है नहीं है वो मुझे अभी जब मैं बोलूं कि टॉपिक अब डाउट बताइए तब अभी इस जिस जिस पॉइंट से पूछा जाए ना, जो अभी फिलहाल के लिए जो मैं समझा रहा हूं वो क्लियर है ये बताइए। अब कहां पे क्या क्वेश्चन आप हाँ ये जरूर पूछ लीजिए सर ये यहां कैसे होगा, ये पूछ सकते हैं। <coughs> चलिए मैंने क्या बताया एक बार फटाफट रिपीट कर लें कि सर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन यानी जो खरीदा है उसकी कॉस्ट क्या मानेंगे। तो सबसे पहले आता है इंटेंजिबल एसेट्स। इंटेंजिबल एसेट्स क्या होते हैं, कुछ लिस्ट लिखे हैं। इंटेंजिबल एसेट्स में दो तरीके के हो सकते हैं, या तो सेल्फ जनरेटेड होगा या फिर खरीदा होगा। अगर सेल्फ जनरेटेड हुआ तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या लोगे, जीरो। लेकिन अगर मान लो आपने खरीदा है तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा, एक्चुअल कॉस्ट। सर गुडविल खरीदी भी जाती है, बिल्कुल खरीदी जाती है गुडविल। फ्रेंचाइजी वगैरह जो बिकता है ना, आपने सुना होगा, तो वो गुडविल बेचते हैं बेसिकली। फ्रेंचाइजी नाम की कोई चीज नहीं, अपना नाम बेचते हैं सिर्फ वो, ठीक है सर। अगले बात कर लेते हैं हम जो सबसे मेन है, शेयर्स की, और शेयर्स की जगह मैं सिक्योरिटी वर्ड यूज करूँगा। शायद चार्ट में स्पेलिंग एरर है इसमें, सिक्योरिटी। अब सर अगर हम सिक्योरिटी पे जाएँ तो सिक्योरिटी क्या होता है? Any kind of financial instrument हमेशा सिक्योरिटी में आता है। मान लो मैंने बैंक से लोन लिया, अब बैंक वालों ने मुझे लोन लिया उसका, या मैंने लोन जब लिया तो बैंक वालों ने मुझे उसका कुछ ना कुछ तो प्रूफ दिया होगा, डॉक्यूमेंट, तो वो जो पेपर है दैट इज अ सिक्योरिटी। मैंने डिबेंचर लिया, वो सिक्योरिटी। यानी पैसे से लेन देन को जिस कागज पे आप लिख लेते हो ना बिजनेस के लिए, ऐसे नहीं अपने दोस्त को दे दिया, बिजनेस डील के अंदर जिस पे लिख लेते हो दैट इज अ एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, और फाइनेंशियल जैसे ही इंस्ट्रूमेंट मानते हैं उसे सिक्योरिटी का नाम देते हैं। फिलहाल यहाँ पे हम सिर्फ देखेंगे शेयर्स और डिबेंचर के बारे में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, हम बात करेंगे शेयर्स का, चाहे इक्विटी हो चाहे प्रेफरेंस हो। सर जैसे ही शेयर्स कहेंगे तो शेयर बहुत बड़ा टॉपिक है, एग्जाम के अंदर एग्जामिनर का बिल्कुल हाईलाइटेड टॉपिक रहता है, इसमें से सवाल पूछता है तो बच्चा जरूर परेशान होता है। अब शेयर्स की बात करें, <coughs> कितने तरीके के शेयर्स हो सकते हैं? सर शेयर्स में बोनस शेयर हो सकता है, बोनस शेयर हो सकता है, बोनस के बाद आपका हो सकता है राइट इशू, राइट इशू के बाद हो सकता है आपका अनलिस्टेड शेयर, अनलिस्टेड शेयर के बाद हो सकता है आपका सर, आ, इसके लिए मुझे ज्यादा जगह चाहिए होगा तो मैं इसको यहाँ से यहाँ लेके चलता हूँ, लिस्टेड शेयर। हम एक एक करके सभी को समझेंगे। <coughs> देखिए bonus share, sir bonus share में क्या कहा गया और कैसे कहा गया, क्या करना है। सबसे पहले तो बोनस शेयर क्या होता है? बोनस शेयर होता है फ्री का शेयर। फ्री का शेयर मतलब ऐसा नहीं कि शेयर बट रहा है आप जाके ले लोगे। हमेशा बोनस शेयर दिया जाता है एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को। कंपनी का मान लेते हैं, कंपनी का एक्स वाई जेड का आपने 5000 शेयर ले रखे हैं, यानी ऑलरेडी आपके पास 5000 हैं इस कंपनी के, और आपको कंपनी ने अनाउंस कर दिया कि सर आपके 5000 शेयर जो लिए हुए हैं, आपको अनाउंसमेंट किया जाता है कि वन इज टू वन हम इस बार कंपनी का बहुत अच्छा मुनाफा रहा है, मैं बोनस दूँगा। तो जब वन इज टू वन में बोनस मिलेगा तो पहले से आपके पास कितने का है, 5 का, फिर बाद में कितने का हो गया, 5 का और, तो यानी अब आपके पास हो गए 10,000। आपने कीमत दी है 5000 शेयर के, लेकिन आपके पास कितने शेयर हो गए, दस हजार। अब अगली बार फिर से कंपनी ने कभी चार पाँच सालों में वन इस टू वन का बोनस दिया तो अब कितने हो जाएँगे आपके पास? दस तो है, कितने हो जाएँगे? बीस हजार। यानी इस तरीके से आपके शेयर बढ़ सकते हैं। तो सर जो ये आपको फ्री वाला शेयर मिला है ना एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर के लिए, इसके लिए आपने कुछ भी अमाउंट पेड नहीं किया है, सिंपल सी बात है। पहले जो था उसी पे मिल गया, इसके लिए कोई भी अमाउंट आपने पेड ही नहीं किया। तो हम इस जिसके लिए अमाउंट पेड नहीं किया, लेकिन इन फ्यूचर में मैं बेचूँगा तो सही इसको, जैसे ही मैं इस वाले को बेच देता हूँ, मान लेते हैं पाँच लाख रुपए का, तो सर सेल कंसीडरेशन तो पाँच लाख हो गया, लेकिन इसके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या लिया जाए वो सीखेंगे हम यहाँ पे। समझ रहे हो पॉइंट? मतलब जब कभी भी इस वाले शेयर्स को अगर बेचेंगे ना खरीदे हुए को, तो उसको तो हमें पता है सर कि हमारा सेल कंसिडरेशन पाँच लाख और जितने का खरीदा माइनस कर देंगे आ जाएगा। लेकिन व्हाट अबाउट बोनस शेयर? अगर बोनस शेयर का ऐसा हाल रहा तो फिर बोनस में क्या कैलकुलेशन होता है हम वो देखेंगे। सर बोनस अगर आपको मिला हो, यहाँ पे भी चेक करना होगा कि बोनस आपको रिसीव कब हुआ है। सर दो कंडीशन में बोनस मिल सकता है, या तो इंडेक्सेशन से पहले मिला हो या तो इंडेक्सेशन के बाद मिला हो। अगर आपको इंडेक्सेशन से बिफोर मिला हो, यानी सर बिफोर एक चार दो हजार इक्कीस, या हो सकता है बोनस मिला है आपको आफ्टर एक चार दो हजार इक्कीस। सर अगर बिफोर मिला हो आपको तो क्या करेंगे और आफ्टर मिला हो तो क्या करेंगे? अगर बिफोर मिला है तो आप बोनस शेयर के लिए क्या करेंगे और आफ्टर, आफ्टर में बोनस शेयर के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन रहेगा निल, जीरो आफ्टर में। बिफोर में रहेगा cost of acquisition fair market value 2001, अच्छा मैंने 21 लिख दिया, वन है वन है वन है वन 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 वन, मेरे दिमाग में 21 आ गया। 2001, 2001 ठीक है ना, 2001 का इंडेक्सेशन। यानी सर बोनस शेयर आपको अगर मिला है 2001 से पहले तो बोनस शेयर का मार्केट आपको कंसीडर करना है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। सर क्या कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कंसीडर करना है? फेयर मार्केट वैल्यू जो 2001 में रहेगा। लेकिन अगर आफ्टर मिला है तो उस सिचुएशन में आपको कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या कंसीडर करना है? जीरो कंसीडर करना है। वो आपके शेयर्स के प्राइस में ही बढ़ जाता है, आपका पास नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ गया तो मार्केट वैल्यू के हिसाब से कंसीडर हो जाता है। इससे रिलेटेड एक एग्जांपल देख लेते हैं तो ज्यादा क्लियरिटी हो जाएगा। जो चीजें मुझे लगेगा कि एग्जांपल लिखना चाहिए, भले ही टाइम ज्यादा लग जाए लेकिन समझ में आना चाहिए। सर बोनस से रिलेटेड मान लेते हैं मिस्टर एक्स ने परचेज किया है इक्विटी शेयर 5000, परचेज एक चार उन्नीस सौ अस्सी में Equity share rupees पांच हजार। सर इक्विटी शेयर कितने परचेज कर लिए? रुपीस गलत लगा दिया, नंबर लगाना है मेन तो। पांच हजार at the rate fifty each and company declare bonus on एक चार दो हजार, one is to one. After some time, after some time company declare again bonus on एक चार दो हजार बीस, वन इज टू दस, वन इज टू टू। ये मैंने पूरा सवाल लिख लिया है। कुछ बातें आपको जानकारी चाहिए वो मैं लिख देता हूं। Fair market value sir FMB on एक चार दो हजार एक, एक चार दो हजार एक आपका सत्तर रुपए। All share are sold on एक चार दो हजार इक्कीस एट द पचास या नाइन्टी रुपीज। सवाल पहले समझ लीजिए। मैंने जो क्वेश्चन है, मेरी कोशिश यही है, देखो आप वर्डिंग पे नहीं जाइएगा, मेरा कुछ कॉन्सेप्ट ये है कि आपको सवाल मैं पूरा समझा पाऊं। कहता है सर एक एक्स ने कभी शेयर खरीदा 1980 में इक्विटी शेयर 5000 और पचास रुपए का एक के भाव से खरीद लिया था, और फिर कंपनी ने बोनस दिया एक चार दो हजार के अंदर वन इज टू वन का, और after some time again company ने दिया बोनस एक चार दो हजार दो में वन इज टू टू का। फेयर मार्केट वैल्यू एक चार दो हजार एक का सत्तर है, और सारे शेयर हमने उठा के बेच दिए 2021 में कितने का? नब्बे का। तो इसका आपको ट्रीटमेंट करके दिखाना है क्या सर? ट्रीटमेंट करके दिखाना है आपका capital gain का। तो capital gain के ट्रीटमेंट के लिए हम अलग-अलग कर लेते हैं या एक साथ भी कर लेते तो कोई दिक्कत नहीं है, हम एक साथ ही कर लेते हैं, समझ में आ जाना चाहिए बस। <laughs> सबसे पहले सर सेल शेयर जो हमने सेल्स किया है, तो सेल कंसिडरेशन या सेल्स लो, आपके पास कितने शेयर हो गए ये पता करो। पांच हजार पहले थे, कुछ दिनों के बाद वन इज टू वन जैसे ही मिला तो आपके पास दस हजार शेयर हो गए। जैसे ही दस हजार शेयर हुए फिर से कंपनी ने वन इज टू टू दे दिया, इसका मतलब होता है दो के बदले एक।
वन इज टू टू का मतलब क्या होता है, जो बाद वाला है उसके बदले एक मिला है। तो सर फिर से आपको कितने मिल गए बोनस? यहाँ पे बोनस आपको मिला था पाँच हजार, जिससे बना था दस, फिर इस पे आपको बोनस मिला sir bonus one is to two, तो टू से डिवाइड करोगे अगेन बोनस मिल गया। फर्क ये है एक इंडेक्सेशन से पहले बोनस मिला और एक इंडेक्सेशन के बाद मिला। तो सर हमने सारे शेयर को अगर देखा जाए, हमारे पास टोटल शेयर कितने हैं सर? पांच पांच दस, बोनस पांच पहले था तो पंद्रह हजार के हमारे पास है। पंद्रह हजार इंटू में हमारे पास नाइन्टी का है, या फिर मैं इसको अलग अलग करूं तो ज्यादा बेहतर है, एग्जाम में जैसे करना है वैसे कर लेते हैं। सबसे पहले हम सेल्स रखेंगे पांच हजार जो ओरिजिनल शेयर है, पांच हजार इंटू में नाइन्टी, तो कितने आ गए सर? चार पचास। लेस कर देंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ओरिजिनल वाले का, ओरिजिनल कितने का खरीदा था सर? पचास, लेकिन ये तो खरीदा इस डेट पे था तो एफएमबी लेंगे, एफएमबी क्या है हमारा सत्तर, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आ जाएगा पांच हजार इंटू में सत्तर और डिवाइडेड बाय सौ इंटू में तीन सौ सत्रह, ये आ जाएगा हमारा इसका जो भी वट एवर capital gain आता है। अब बोनस शेयर नंबर वन का कर लेंगे। Bonus number one sir sale consideration, sale कितने का किया होगा नंबर वन का? नाउ चेक करिए, वॉइस आ गई आपको? वॉइस चेक करिए, आ गई आपको वॉइस? चेक करिए, नो वॉइस, अब तो आ गई होगी। यस, चलिए मैं दोबारा बता देता हूं सर। सेल्स हमारा पांच हजार शेयर, मैं ना शेयर्स के तीन तरीके के शेयर्स हो गए हमारे, मैं ये भी समझा दूं। और यहां पे कई बार शेयर्स पे मैंने बता, हाँ जी हाँ जी, एक मिनट रुकिए, अब चेक करिए फिर से।
एक मिनट रुक जाइए बस, दूसरे चार्जर से लगा लेते हैं इसको। अब देख लीजिए, अब अब क्लियर आएगी, अब क्लियर आएगी आपको वॉइस। तो मैं क्या कह रहा था सर, एक तो है हमारा original share, sir original share जो है वो पाँच हजार है। उसके बाद एक बोनस नंबर वन है जो कि वन इज टू वन मिला था पाँच हजार। एक बोनस नंबर टू है जो कि कितना है, हर तीनों को मैं अलग अलग बेचूँगा, हर तीनों का अलग अलग सॉल्यूशन करूँगा। मेरा अजम्पशन ये है ये शेयर पे इंडेक्सेशन अलाउड है, एसटीटी पेड नहीं है। मैं बात करूँगा कौन से शेयर पे इंडेक्सेशन अलाउड है कौन से नहीं है। अभी बेसिकली सिर्फ कॉन्सेप्ट बताना है आपको, ठीक है। तो सर यहाँ पे पहले वाले पॉइंट की बात करें तो सेल, और जो सेल है हमारा यहाँ पे सर, सेल यहाँ पे नब्बे रुपए के हिसाब से लास्ट में सवाल में कह रखा है कि सारा शेयर नब्बे में, तो पाँच हजार को नब्बे, ये ओरिजिनल वाले की बात कर रहा हूं। और उसको खरीदा कितने का था पाँच हजार, हालाँकि खरीदा मैंने पचास का था, लेकिन एफएमबी लेना है हमें तो सत्तर के हिसाब से ये आ गया, जो भी आएगा capital gain आ जाएगा। सर इसका ट्रीटमेंट मैंने कर दिया। अब दूसरे का करेंगे बोनस का, तो बोनस आ गया पाँच हजार इंटू में बिकेगा तो नब्बे के हिसाब से ही, सारा इकट्ठा ही बेचना है, लेकिन अलग अलग कैलकुलेशन करके दिखाना पड़ेगा। सर अगर हमने अब चेक करना होगा क्या ये खरीदा कब था, बोनस शेयर मिला कब है, तो सर इंडेक्सेशन से पहले मिला है तो क्या लेंगे हम एफएमबी, अभी कराया है आपको। अगर इंडेक्सेशन से पहले मिला हो, क्या कहा गया, अगर बिफोर एक चार से मिलेगा तो एफएमबी लेना है, आफ्टर मिले तो क्या लेना है, निल लेना है। सर बिफोर एक चार ही मिला है तो इंडेक्सेशन ले लिया मैंने सत्तर के हिसाब से, और इंडेक्सेशन क्या आएगा डिवाइडेड सौ इंटू में तीन सौ सत्रह। अब bonus number three, sir bonus number three पे क्या करना पड़ेगा, फिर से सेल्स, सेल्स क्या आएगा सर पाँच हजार इंटू में नाइनटी रहेगा, और लेस करेंगे कॉस्ट ऑफ, सर यहाँ पे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या लेंगे बताइए, यहाँ पे कॉस्ट, मैं बस यही समझाना चाह रहा था सर, यहाँ पे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लिया जाएगा जीरो, तो ये आ जाएगा चार पचास। सर नेचर क्या रहेगा सर इसका, लॉन्ग टर्म आप काउंट कर लेंगे कि लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म अभी बता देते हैं। यहाँ पे क्या है कैलकुलेट करके ग्यारह लाख नौ हजार पाँच सौ, तो सही तो है, माइनस करके बताइए, capital gain निकालिए, चार पचास बहुत ज्यादा आ गया ये, हाँ ज्यादा तो आएगा ही सर, पैंसठ पिचानवे सौ। ये लॉस, ये लॉन्ग टर्म लॉस आ गया, लॉन्ग टर्म लॉस आ गया सर। ये बोनस शेयर की बात करते हैं, ये कितना आया? सेम आ गया सर, ये भी लॉन्ग टर्म लॉस आ गया सर। अब इसकी बात करें, अब एक बात बताइए, बोनस शेयर मिला कब था आपको सर? ये वाला जो दूसरे वाला बोनस शेयर है वो मिला कब था आपको? 2020। और बेचा कब है? तो सर शेयर्स के केस में क्या लिया जाता है हमारा? लिस्टेड वाले के केस में 12 महीने था, अनलिस्टेड वाले के केस में क्या था? 24 महीने। तो 24 महीने, इसका मतलब सर ये 24 महीने से कम समय में ही बेच दिया इसने, तो यहाँ पे आएगा शॉर्ट टर्म capital gain. क्या आएगा? शॉर्ट टर्म। तो आप एक बार देख लीजिए, मैंने इसमें कोशिश कराएगा जितने भी कॉन्सेप्ट थे सारे आ गए इसमें लगभग लगभग। शॉर्ट टर्म भी निकल गया, लॉन्ग टर्म भी निकल गया, और आपका बोनस शेयर का बिफोर और आफ्टर दोनों वाला मैंने कैलकुलेशन कर दिया। अब जिसका भी डाउट है इस टॉपिक पे तो पूछ सकते हैं, फटाफट पूछ लीजिए। सर शॉर्ट टर्म क्यों है? शॉर्ट टर्म इसलिए है क्योंकि आपको जो बोनस मिला था सेकंड, सेकंड बोनस का डेट ये है देखिए, और बेचा आपने 21 में, तो सर ये वाला जो शेयर्स है वो तो 2020 में मिला और 21 में बेच दिया, 24 महीने के बाद आपका लॉन्ग टर्म होता, तो दैट्स वाई ये क्या माना गया हमारा शॉर्ट टर्म मान लिया गया। समझ में आया? एक बार फटाफट से रिपीट कर दूं इसको। रिपीट में क्या था सर, हमारे पास तीन प्रकार के शेयर थे। पहला ये, ये ओरिजिनल शेयर था, कितने का खरीदा था सर? 70 का। तो ओरिजिनल शेयर का प्राइस मैंने सेल्स में ले लिया और इसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कर दिया 70 से। दूसरा बोनस है, बोनस बिफोर वाला है, तो ओरिजिनल प्राइस ये है, मैंने इसको इससे कर दिया। बताइए 50 ईच में था, लेकिन उस टाइम इंडेक्सेशन ही नहीं था, तो मैं एफएमवी लूंगा, तो मैंने एफएमवी ले लिया। यहाँ पे, यहाँ पे भी लॉस आया, यहाँ पे भी लॉस आया। तीसरे वाले के केस के अंदर देखा जाए तो मैंने खरीदा 20 में था, खरीदा मतलब एक तरीके से फ्री में मिला है, तो हम तो काउंट करेंगे डेज, जितने दिन आपके पास रखा गया है वहां से long term short term count होता है। अब कैसे मिला इससे मतलब नहीं है। तो आपको मिला कब था? 2020 में, और बेच कब दिया? 21 में, तो आपने 12 महीने अपने पास होल्ड किया, लेकिन आपका लॉन्ग टर्म तभी माना जाता जब 24 महीने से ज्यादा होता, तो 24 महीने से ज्यादा तो हुआ नहीं, तो इसलिए इसका आपका जो, अ, capital gain का नेचर हो जाएगा वो हो जाएगा शॉर्ट टर्म capital gain. यहां पे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जीरो क्यों लिया? मैंने बोला आफ्टर इंडेक्सेशन जो होगा वहां पे बोनस शेयर के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या माना जाएगा? निल माना जाएगा। क्लियर हो गया?
बच्चे पूछ रहे हैं सर टू में नील क्यों आएगा? यही तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। टू में नील इसलिए आ रहा है क्योंकि जो ये बोनस शेयर मिल रहा है ना, इसके अंदर ये मार्केट वैल्यू में ऑलरेडी फैक्टरिंग हो चुका है। मार्केट वैल्यू के अंदर ऑलरेडी फैक्टरिंग हो चुका है, जो मार्केट वैल्यू है बोनस के साथ होता है। मैं एक चीज आपको सच्चाई बताऊँ, आज रिलायंस का शेयर चल रहा है दो हजार रुपए का, मान लेते हैं। आपका रिलायंस का शेयर कितने का है? अब दो हजार का शेयर हर किसी के लोगों के मतलब की कैपेसिटी में नहीं है कि दो हजार ले। आपको अगर सौ शेयर भी लेना है तो दो लाख रुपए खर्चने होंगे। लेकिन शेयर बाजार के अंदर सभी चाहते हैं मेरे पास ज्यादा नंबर हो, तो रिलायंस का शेयर क्या करता है, कुछ दिनों बाद वन इस टू वन का बोनस दे देगा, जिससे क्या होगा, आपके पास अभी सौ शेयर है तो आपकी वैल्यू दो लाख की है। कुछ दिनों के बाद रिलायंस क्या करता है, वन इस टू वन का बोनस देता है, तो आपके पास कितने शेयर हो जाएँगे, दो सौ। लेकिन इसका प्राइस हाफ हो जाता है ऑटोमेटिकली मार्केट के अंदर, हाफ हो जाता है ऑटोमेटिकली, फिर धीरे धीरे बढ़ने लग जाता है। फायदा ऐसा मत समझना क्या फायदा हुआ सर बोनस का, रैपिडली बढ़ जाता है फिर बोनस देने के बाद। तो उस सिचुएशन में यह भी पता चलता है कंपनी का स्ट्रेंथ, कंपनी बोनस शेयर तभी दे रही है जब कंपनी का स्ट्रेंथ क्या है, अच्छी है। बायबैक और बोनस जहाँ अनाउंस होता है तो मान लिया जाता है कंपनी के अंदर सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, भैया कंपनी के अंदर पैसे इन्वेस्ट कर दो। बायबैक कंपनी तभी करता है जब कंपनी को लगता है कि भैया मेरे शेयर का प्राइस डाउन जा रहा है, हम अपने शेयर को खुद ही खरीद लेंगे। तो ऑनर अपनी उसके अंदर क्या कर रहा है, ऑनर अपना स्टेक बढ़ा रहा है। तो जहाँ मालिक अपना स्टेक बढ़ा रहा होगा, जिसको कंपनी के बारे में सब कुछ पता है, तो समझ लो कुछ सोच के ही बढ़ा रहा होगा। अगर जहाँ पे अपना स्टेक मालिक बेच रहा है तो उसको पता है कि कंपनी डूबने वाला है, तो उसके प्राइस देखना, जहाँ ऑनर ने अपना स्टेक बेचा शेयर के प्राइस डाउन हो जाते हैं। पच्चीस सौ बारह है प्राइस, अच्छा पच-, पच्चीस बार बोल रहे रिलायंस का पच्चीस सौ बारह है, हाँ ठीक है वो अभी होगा। <laughs> वो प्राइस घटता बढ़ता रहता है। रिलायंस को तो मैंने बहुत पहले से भी ट्रेस किया हुआ है, दो हज़ार आठ में इसका चार हज़ार प्राइस था, फिर स्प्लिट हुआ, बीच में छह सौ रुपये आ गया, फिर दो हज़ार हुआ, फिर बोनस दिया, फिर हज़ार आया, फिर बोनस दिया, तो बहुत प्राइस हो चुका है उसका धीरे धीरे करके। <coughs> चलिए सर अब हम अगले पे आ जाते हैं, राइट इशू। राइट इशू के लिए मेरे पास यहाँ जगह कम पड़ जाएगी, इसलिए मुझे एक अलग पेज पे ले लेना चाहिए। पहले बोनस वाला क्लियर हो गया, अब राइट के लिए मुझे जगह कम पड़ जाएगी, या यहीं कर दें, यहीं कर देते हैं, एक पेज पे रहेगा तो मेरे हिसाब से बेटर है आपको समझने के लिए। <coughs> सबसे पहले समझते हैं राइट इशू क्या होता है। अब राइट इशू क्या होता है, <coughs> हालाँकि जिनके पास कंपनी लॉ है उनके एग्जाम में सवाल आएगा बोनस शेयर का डेफिनेट, बताइए बोनस शेयर क्या प्रोविजन है, किस प्रोविजन के अकॉर्डिंग देता है। और राइट इशू पे भी सवाल आएगा उसके एग्जाम में कि राइट इशू देने के क्या प्रोविजन है, कब कब कंपनी दे सकती है, क्या कंडीशन फुलफिल करेंगे। वो तो कंपनी लॉ की बात है। मैं राइट इशू के सिंपल सी बात करता हूं। जैसे मान लो एक्स वाई जेड लिमिटेड है, एक्स वाई जेड लिमिटेड ने क्या करा, ऑथराइज कैपिटल करवाया अपना। सर ऑथराइज कैपिटल करवाया उसने पाँच लाख शेयर से। सर इसमें से इसने क्या करा, पाँच हजार या पचास हजार शेयर इशू कर दिए। ये क्या कर दिया इसने, इशूड। तो ये क्या हो गया हमारा, इशूड शेयर, बिक गए पाँच हजार। क्या कंपनी और भी शेयर इशू कर सकती है क्या? डेफिनेटली कंपनी ने जब रजिस्ट्रेशन अपना ऑथराइज कैपिटल पाँच लाख से कराया है तो company can be issue up to five lakh share, पाँच लाख शेयर तक इशू कर सकता है। लेकिन अगर मैं बोलूं कि कंपनी चाहे तो साढ़े पांच लाख शेयर इशू कर सकता है, तो जवाब नो, उसे अपना एमओए ऑल्टर मारना पड़ेगा। यह भी आपके लॉ के अंदर एक क्वेश्चन आएगा कि एमओए को ऑल्टर मारने का क्या प्रोविजन है। तो सर <coughs> जिसने सेकंड सेमेस्टर में कर लिया होगा उनके एग्जाम में आया भी होगा एमओ और, अ, एमओए को सारे प्रोविजन उसको ऑल्टर मारने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता ही है एग्जाम में। तो एक सेकेंड, <coughs> चलिए, तो होता क्या है जनरली, अब आपको इशू कर दिया, अब इसके बाद कंपनी का विचार बन रहा है यार और शेयर इशू किए जाए। अब कंपनी और शेयर जो इशू करेगी बाद में, पहले कर चुकी है, जो पहले ही बार करा है उसे बोलते हैं हम आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर। उसे क्या बोलते हैं, आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर। जैसे फर्स्ट टाइम शेयर होता है शेयर मार्केट में लगाते हैं, आईपीओ में पैसा लगाया, सुना हो कभी कि इस कंपनी के, जैसे कि अभी बहुत सारी कंपनी ने हाल फिलहाल में अपने आप को डेली बेसिस पे करी रही है। पेटीएम का आईपीओ आया था, फिर नायका का आईपीओ आया था, बर्गर किंग का आईपीओ, बहुत सारे आईपीओ आते हैं। तो पहली बार शेयर शेयर मार्केट के अंदर लेके आ रही है, उसे बोलते हैं आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर। अब कंपनी का अगर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है तो कंपनी चाहती है कि हम फिर से शेयर लेके आ जाएँ। कंपनी ने बोला चलो पचास हजार और शेयर इशू करेंगे। तो सर ये वो शेयर है, वो कंपनी है जो पहले एक बार इशू कर चुकी है, इसके बाद दोबारा अब इशू करना चाहती है। तो कंपनी का ट्रू ऑनर कौन होता है, कंपनी का ऑनर कौन होता है, शेयर होल्डर। आपको पता है अगर कंपनी ने ये पांच पचास हजार शेयर किसी पब्लिक को इशू कर दिया तो भैया ये जो कंपनी के मालिक हैं वो नाराज हो जाएँगे, बोलेंगे भैया मालिक हमें, हमसे कुछ पूछा भी नहीं और किसी और को दे दिया। यानी इस पचास हजार, पचास की जगह साठ कर लेते हैं, नहीं तो पचास पचास में कंफ्यूजन होगा। ये जो साठ हजार शेयर कंपनी और इशू करना चाहती है, कंपनी का ऑब्लिगेशन है और इन पचास हजार शेयर होल्डर का राइट है कि पहले इनसे पूछा जाएगा। जैसे आपने आईपीओ में पैसा लगाया है, कंपनी, आप क्या हो गए, उस कंपनी के मालिक हो गए, कितने जो भी शेयर है। कंपनी ने फिर से शेयर बेचने के लिए गए, बेचने के बाद कंपनी आपसे पूछेगी कि भाई साहब मालिक, हम शेयर को बाहर बेचना चाहते हैं, आपको देने के दे रहे हैं, हालाँकि हमारे शेयर का आज जो प्राइस है वो एक सौ दस रुपए है, लेकिन क्योंकि आप तो मालिक हो, पुराने शेयर होल्डर हो, तो हम आपको ये देंगे सौ रुपए में। अगर आप लेना चाहते हैं तो इसे ले सकते हैं। अब ऐसा नहीं है कि अनलिमिटेड, जिसके पास जो क्वांटिटी शेयर रहेगा उसी क्वांटिटी में ऑफर किया जाएगा। मान लेते हैं कि आपके पास पाँच हजार, दो हजार शेयर है, कंपनी ने वन इज टू वन का राइट दिया है, तो आप दो हजार के लिए और अप्लाई कर सकते हो, इससे ज्यादा का नहीं कर सकते। तो यानी जब कंपनी दूसरी बार शेयर मार्केट में लाना चाहती है तो कंपनी क्या करती है, किससे पूछेगी पहले? एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर से, जो आईपीओ में आया था। अब एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर मना कर दे, बोलते ना कंपनी पहले तो लेके फंस गया, आपको और लेके थोड़ी फंसना। जैसे पेटीएम आया था दो हजार का, आज छह सात सौ रुपए में धक्के खा रहा है। कंपनी आज आईपीओ लेके आ जाए, बोले हम हजार रुपए में दे रहे हैं आपको, तो कोई नहीं लेगा। तो अब एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर मना कर दे, तब कंपनी का आता है एफपीओ, यानी फर्दर पब्लिक ऑफर। तो हमेशा याद रखना, एफपीओ जब कभी भी मार्केट में शेयर आता है तो वो शेयर होते हैं जो कि ऑलरेडी शेयर होल्डर ने रिजेक्ट कर रखे हैं। तो एफपीओ में पैसा लगाना समझदारी मेरे हिसाब से नहीं होता है, एफपीओ में हमेशा नुकसान होता है शेयर बाजार के अंदर। सर अब अगर कंपनी ने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर खरीदेंगे तो मान लेते हैं एक व्यक्ति है जिसको कि ऑफर किया गया दो हजार, या तो ये सारे शेयर एक्वायर कर लेगा, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, या फिर क्या करता है ये अपने राइट्स किसी को बेच भी सकता है, ये भी ऑफर होता है। मान लेते हैं ये एक्स है और इसका दोस्त वाई है, वाई भी इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाह रहा है, बहुत इसने एफर्ट लगाया मुझे मिल जाए इस कंपनी का, कंपनी का शेयर ओवर सब्सक्राइब हो गया, इसके हिस्से में आया नहीं। एक्स से बोला इसने, यार मैं इस कंपनी, जिस कंपनी का तूने खरीद रखा था मुझे भी चाहिए था, मुझे मिला नहीं। एक्स ने बोला पहले बताता तू, मुझे भी ऑफर आया था इसका, मेरे पास तो पैसे नहीं तो मैंने खरीदे नहीं भाई, तेरे को चाहिए तो बता मैं दे देता हूं। उसने बोला हाँ मुझे दे दे। तो ये क्या करेगा, जो एप्लीकेशन होता है उस एप्लीकेशन पे साइन कर देगा कि ये सारा शेयर किसको दे दिया जाए, लेकिन एक्स चालाकी दिखाएगा, बोलेगा भाई तेरे को मैं दे दूँगा, तू मार्केट में कितने का मिल रहा था तेरे को? बोला एक सौ दस का। बोला मैं तेरे को एक सौ पांच, मतलब कि एक सौ पांच रुपए में दिलवा दूँगा, मतलब तेरे को सौ में दिलवा दूँगा, ले लेगा। उसने बोला ठीक है भाई सौ में दिलवा दे, जो चीजें मुझे एक सौ दस का मिल रहा था अगर तू सौ रुपए में दिलवा देगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बोला एक काम कर, एप्लीकेशन लिख दिया, जा तू शेयर खरीद ले, तेरे को सौ रुपए मिल जाएगा, पांच रुपए लेकिन मुझे अलग से।
दे दे पाँच रुपए, यानी तेरे को पड़ेगा 105 का, मुझे पाँच रुपए क्या दे दे, जो मैं अपना राइट तुझे दे रहा हूँ उस राइट के बदले मैं क्या ले रहा हूँ तेरे से, पैसे, यानी अपना राइट बेच दिया इसने। तो राइट जो बेच दिया कितने का, पाँच रुपए। तो आप समझो जो इसने 2000 इंटू में पाँच, दस हजार रुपए इसने रिसीव किया है राइट बेच करके, that is also capital assets, right भी कैपिटल एसेट्स है हमारा। तो क्या इसके लिए इसने कोई कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन के लिए पैसे दिए होंगे? तो यहाँ पे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या आ जाएगा, जीरो, ठीक है ना। तो अगर शेयर्स की बात आती है, राइट, पहले तो सबसे पहले राइट इशू का कॉन्सेप्ट समझ में आया भैया क्या है ये राइट इशू। तो राइट इशू के अंदर देखा जाए तो राइट इशू हो सकता है कि आपने एक्वायर कर लिया हो, या हो सकता है आपने राइट इशू को टेकन कर लिया, यानी आपने खुद ही खरीद लिया सर। तो राइट इशू जब आप खुद ही खरीद रहे हो तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होता है हमारा क्या, एक्चुअल कॉस्ट। यानी मेरे वाले एग्जांपल के हिसाब से अगर राइट इशू आपने खरीदा है 2000, तो आपके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या आ जाएगा, 2000 इंटू में 100 यानी 20,000, सॉरी 2 लाख, क्योंकि 2000 आपने खरीद लिए, पेमेंट करा ही नहीं करा कंपनी को, खरीदने के लिए पेमेंट किया ही नहीं किया, किया है, तो क्या आ जाएगा आपका एक्चुअल कॉस्ट आ जाएगा। लेकिन हो सकता है आपने ये ट्रांसफर कर दिया, जब ट्रांसफर करते हैं तो उसे बोला जाता है रिनाउंस करना। राइट इशू जब मैं किसी को दे दूँगा ना, ले भाई तू ले ले मेरा राइट, तो उसे बोलते हैं रिनाउंस करना। तो अगर आपने रिनाउंस कर दिया, अगर आपने रिनाउंस किया तो यहाँ पे दो इन्वॉल्वमेंट आ जाएगी, एक आ जाएगा रिनाउंसर, एक आ जाएगा रिनाउंसी। तो रिनाउंसर होगा एक, एक होगा रिनाउंसी। मैं रफली थोड़ा लिख रहा हूँ, बाकी चार्ट में सब कुछ है सिर्फ समझाने के लिए। सर रिनाउंसर वो होता है, लॉ के अंदर हमेशा याद रखना, जिसके आगे ई आर लगता है वो देने वाला होता है, जिसके आगे डबल ई लगता है वो लेने वाला होता है। रिनाउंसर है तो इसने अपने राइट दिए हैं, रिनाउंसी ने क्या करा, राइट ले लिए। सर रिनाउंसर के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा, हमेशा हमेशा नील होगा सर। समझिए क्यों सर नील होगा, क्योंकि उसने सर राइट बेच दिए हैं अपने, लेकिन उस राइट को खरीदने में कोई पैसा थोड़ी ना लगाया है, फ्री में मिला था उसको तो। और रिनाउंसी के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होगा actual cost, actual cost plus जो पेड करा होगा उसने किसको, रिनाउंसर को। मान लेते हैं इसने 100 का खरीदा, वो हो गया, प्लस 5 रुपए किसको पेड किया था उसने, तो यानी यहाँ पे देखा जाए, मैं एग्जांपल ले लूँ 105 रुपए, यानी 100 प्लस में 5 रुपए जो उसने पेमेंट किया था वो हो गया रिनाउंसी का एक्सपेंस। तो रिनाउंसी जब कभी शेयर्स को बेचेगा तो वो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में क्या ले लेगा, 100। लेकिन जब रिनाउंसर बेच रहा है, अभी बेच रहा है रिसेंटली, तो उसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या माना जाएगा, जीरो। अगर खुद ले लेता है, वो किसी को देता ही नहीं राइट्स, तो जो एक्चुअल कॉस्ट है सर वही आ जाएगा। सर ये था हमारा पूरा का पूरा राइट इशू पे। अभी हमारा लिस्टेड है, अनलिस्टेड है, यानी शेयर्स में बहुत सारे झमेला, और सिक्योरिटी के अंदर अभी हमने शेयर्स किया, अभी तो डिबेंचर बाकी है।
ठीक है ना। अभी सिर्फ क्या चल रहा है, शेयर्स का चल रहा है। मैं एक बार नोट्स में भी दिखा दूँ, चार्ट में थोड़ा सा पढ़ के बता देता हूँ। देखिए शेयर्स पे क्या करा है, समझ में आ जाएगा आपको। सबसे पहले मैंने बताया self generated asset. Sir self generated assets क्या होता है, दो तीन एग्जांपल लिख दिए, और भी बहुत सारे होते हैं। Tenancy right, route, route permit और लूमार्स। मैंने वो एग्जांपल जानबूझ के लिखा है जो आपको पता नहीं है, जो आपको पता है वो नहीं लिखा, जैसे गुडविल, पेटेंट, कॉपीराइट, वो मैंने पीछे लिख दिया। सर टेनेंसी राइट क्या होता है, किराएदार का राइट। मैंने क्या करा, मकान को, अ, लीज पे ले लिया, उस पर मेरा अधिकार आ गया, तो मैं रिली-, उसको भी बेच देता हूँ कई बार। मैंने दो हजार रुपए के मकान को किराए पे लिया था, उसको क्या करा फिर मैंने आगे फर्दर चढ़ा दिया किराए पे, तो वो भी राइट होता है। रूट परमिट क्या होता है, बस देखा होगा आपने, बस का रूट होता है, ऐसा नहीं जहाँ की सवारी मिलेगी वहीं चल पड़ेंगे। रूट है एक सौ चौदह नंबर है, सात सौ इकसठ नंबर है, जो भी बस नंबर है तो उसी रूट पे जाएगा। तो रूट परमिट भी गवर्नमेंट से खरीदा जाता है। तो अगर मान लो आपको रूट परमिट मिल गया तो आप रूट परमिट भी सिर्फ बेच सकते हो, तो उस पर भी capital gain लग जाता है। लूम आवर्स क्या होता है, मान लेते हैं मैं जहां पे इंस्टीट्यूट है, मैं शाम को दो घंटे पढ़ाता हूँ, बाकी के बाकी आठ, आठ दस घंटे खाली रहते हैं। मैंने किसी और ट्यूटर को बोल दिया कि भैया तुम आके अपनी क्लास ले लो, बदले में मुझे पैसे दे दो, उसे बोलते हैं लूम आवर्स, यानी खाली वक्त को बेच देना, उसे बोलते हैं लूम आवर्स। बाकी हमारे सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए ये चीजें अच्छी है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेकार है, कुछ काम का ही नहीं है, आएगा ही नहीं है पेपर में। पहले मैं चीजों को क्लियर कर दूं। सर इसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या लेंगे हमेशा, निल। लेकिन अगर इन केस ऑफ एक्वायर होगा तो क्या लेंगे आप, अगर आपने खरीदा है तो एक्चुअल कंसीडर किया जाएगा। अब सर शेयर्स की बात करते हैं, या तो बोनस शेयर होगा, बोनस शेयर में या तो आफ्टर लिया होगा या बिफोर लिया होगा। आफ्टर लिया होगा तो आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगा, निल। बिफोर लिया होगा तो एफएमबी। यही समझा है। अब आ जाते हैं राइट इशू पे। राइट इशू में दो हो सकते हैं, या तो रिनाउंसर हो सकता है या रिनाउंसी हो सकती है। रिनाउंसर के लिए क्या होगा राइट इशू में, निल। रिनाउंसी के लिए एक्चुअल कॉस्ट पेड। और अगर टेकन कर लिया, वो मैंने यहां इनकॉर्पोरेट नहीं किया, टेकन वाला मैंने आपको बता दिया। इसके बाद हम बात करते हैं other share. Sir other share में लिस्टेड है और अनलिस्टेड है, दो चीजें हैं, एक है लिस्टेड और अनलिस्टेड, जो कि मैंने लिख रखा है। देखते हैं यहाँ जगह है तो मैं यहीं पे लिख के करवाने की कोशिश करता हूँ। कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा। <coughs> चलिए ये मिटा देते हैं। पहले मैं लिस्टेड की बात कर, अनलिस्टेड की बात कर लेता हूं। सर अनलिस्टेड आपका शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म दोनों हो सकते हैं। अनलिस्टेड की बात करें तो अगर आपका बिफोर एक चार दो हजार एक है तो आप लोगे फेयर मार्केट वैल्यू। अगर आफ्टर एक चार दो हजार एक है तो सर आप लोगे एक्चुअल कॉस्ट। पहले तो ये समझिए, अनलिस्टेड का मतलब हमारा शेयर तो है लेकिन शेयर मार्केट में लिस्टेड, मतलब कि शेयर मार्केट में ट्रेड नहीं करता। बहुत सारे ऐसे कंपनी बता दूँगा, जैसे आपको नाम भी पता होगा, जैसे कि एक मेडिसिन बनाता है सीरम कंपनी, जो वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट है, जैसे कि पुणे वाले का कोविड के टाइम पे आपने नाम सुना होगा। वैक्सीन जितने भी बनाया है तो ये एक पुणे वाला नाम है ऑनर का, और सीरम कंपनी है। अगर नहीं सुना हो तो मैं बता देता हूँ। और भी बहुत सारी कंपनी में बात करूँ, घड़ी डिटर्जेंट नाम सुना है, पहले इस्तेमाल करें तो इसमें शेयर्स मार्केट में नहीं है, इसका शेयर लिस्ट नहीं है, लिस्ट कराने का ये सोच रहे हैं, तो ये अनलिस्टेड हो गया। ऐसे बहुत सारी कंपनी हैं जिनका पर्टिकुलर शेयर शेयर मार्केट में लिस्टेड नहीं है, लेकिन वो सोच रहे हैं कि हम इसको लिस्ट करवा ले। तो जो शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक मोड में जो ट्रेड नहीं करता, that is unlisted. Listed share में अनलिस्टेड शेयर में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है सर? जो लिस्टेड शेयर होता है ना, वो शेयर मार्केट में आप अभी खरीदा और अभी बेच दिया, सेकंड के अंदर अभी खरीदा सौ रुपए में, एक सौ रुपए दस पैसे में बेच दिया, और इसको बोलते हैं ट्रेडर। जब कभी भी शेयर मार्केट में जाओगे, और ट्रेडर कभी भी पैसा कमा नहीं सकता मार्केट से, सिंपल से नॉलेज दे दूँ। इसके अंदर क्या होता है कि आपने एक लाख शेयर खरीदा, एक लाख शेयर खरीद लिया, आपको लिमिट मिल जाएगी। आप सोचोगे एक लाख शेयर खरीदेंगे, सौ वाले तो दस लाख रुपए, सौ वाला तो कितना हो गया, एक करोड़ हो गया मेरे ख्याल, एक लाख सौ वाला एक करोड़, कहाँ से लाएँगे इतना पैसा? जहाँ पे अकाउंट खुलवाते हैं हम वो दे देते हैं। अगर आप उसको दोगे ना आप के सर एक लाख रुपए लो, तो वो आपको एक करोड़ की लिमिट दे देंगे, खरीदो एक करोड़ का शेयर। अब आपने अगर मान लिया जाए आपने कितने शेयर खरीद लिए, एक लाख शेयर, दस पैसे बढ़े, एक लाख इंटू में दस पैसे करो कितने होते हैं, पॉइंट वन, एक लाख का आप एक परसेंट निकालते हो तो एक लाख, पॉइंट वन क्या हो गया, दस हजार। आपने क्या करा, कीबोर्ड पे एंटर मारा, दस पैसे बढ़ा, बेच दिया, दस पैसे, दस हजार कितनी देर में कमा लिया, सेकंड। तो ये लत लग जाती है। तो इसके अंदर ये है कि जो आपका लिस्टेड शेयर है ना, वो क्या करता है, इंस्टेंट बेचा और खरीदा जा सकता है, लेकिन अनलिस्टेड वाला ऐसा नहीं है, उसके लिए प्रॉपर फॉर्म भरोगे, सब कुछ भरोगे। लिस्टेड वाले में एसटीटी पेड होता है। सर ये एसटीटी क्या झमेला है, बार बार एसटीटी का डिस्कशन होगा यहाँ पे। सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स या सिक्योरिटी टर्नओवर टैक्स भी बोल देते हैं कई लोग, कई लोग ट्रांजैक्शन टैक्स बोलते हैं, कई लोग। जब कभी भी आप शेयर को खरीदते बेचते हो, नॉर्मली आप गुड्स को खरीदोगे बेचोगे तो सरकार को टैक्स देना होता है, जिसे बोलते हैं goods and services tax, that is GST. ऐसे ही शेयर्स को खरीदोगे बेचोगे तो शेयर तो गुड्स है नहीं, तो वहाँ पे एसटीटी लगा देते हैं जो बहुत नॉमिनल होता है, आपका एक लाख पे मतलब के एक सौ पच्चीस रुपए के आसपास सरकार को देना होता है। तो जिस शेयर पे आपने एसटीटी पेड किया है तो गवर्नमेंट बोलती है इंडेक्सेशन नहीं होगा।
उस पर इंडेक्सेशन, और जिस शेयर्स को बेच खरीद पे आपने अगर एसटीटी पेड नहीं किया है वहाँ पे गवर्नमेंट ने इंडेक्सेशन अलाउड करा हुआ है। सिंपल सी बात है, एसटीटी और भी आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो मैं उनकी बात कर रहा हूँ अनलिस्टेड शेयर जिसके अंदर एसटीटी जो है वो नहीं पेड है सर, एसटीटी पेड नहीं है, तो आपका एफएमवी होगा। इसका लॉन्ग टर्म कब माना जाता है? 24 महीने। सबसे बड़ा जो अमेंडमेंट आया था वो इसके अंदर आया था, और यही आपके एग्जाम में सवाल पूछे जाने के पूरे पूरे चांसेस है शेयर्स वाले में से। हुआ क्या, पहले गवर्नमेंट स्टार्टिंग से जब से मैंने देखा था, मैंने देखा था शेयर्स लॉन्ग टर्म अगर होते हैं तो उसके ऊपर टैक्स फ्री कर रखा था गवर्नमेंट ने, और शेयर्स को कैटेगरी रखा हुआ था 12 महीने में। अगर 12 महीने तक किसी भी कंपनी के शेयर को होल्ड कर लो, उसके बाद आप उसे बेचते हो तो जो भी आपका गेन होगा सारा का सारा क्या होगा, टैक्स फ्री। तो ज्यादा से ज्यादा लोग वह क्या करते थे, अपने पैसे को शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर देते थे किसी शेयर में, और उसको जब बेचते थे प्रॉफिट पे तो सरकार को एक रुपए का भी टैक्स, हाँ सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स तो जाता था और भी छोटे मोटे चार्जेस जाते थे, लेकिन जो कैपिटल गेन हुआ, मान लो सौ रुपए का मैंने शेयर खरीदा, एक साल बाद मैंने डेढ़ सौ का बेच दिया तो पचास तो कमाए, इस पचास के ऊपर कैपिटल गेन नहीं लगाया जाता था। इसके बाद जब बीजेपी की गवर्नमेंट आई, बीजेपी की गवर्नमेंट ने बहुत सारे फेरबदल किए, बहुत सारे एक्ट चेंज किए। तो उस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर जब सबसे पहले बने थे बीजेपी की गवर्नमेंट में, उनका नाम था अरुण जेटली, जो अब नहीं रहे। अरुण जेटली जी ने क्या करा, बजट लेके आए और 2018 में, 19 में बजट लेके आए और 2018 के दो उन्नीस में जब बजट लेके आए थे वो, तो उन्होंने क्या कहा था कि सर अब जो है शेयर्स पे भी कैपिटल गेन लगेगा। पहली स्टेटमेंट, यानी जो आपने सौ रुपए का शेयर खरीदा है और आप भले ही उसे दो साल बाद बेच दो कितने का, डेढ़ सौ का, तो कैपिटल गेन लगेगा सर, कैपिटल गेन यानी आपको पचास रुपए पे एलटीसीजी, शॉर्ट टर्म पे तो था पहले भी, लेकिन लॉन्ग टर्म एग्जाम था, पचास रुपए पे, पचास रुपए पे एलटीसीजी लगेगा। यानी पहले कभी नहीं हुआ करता था, ये रिसेंटली आया। दूसरा स्टेटमेंट उन्होंने दिया इंडेक्सेशन नॉट अलाउड। वैसे ही शेयर मार्केट उस दिन क्रैश हो गया पूरा, मतलब जो लोग, करोड़ों लोग इस उम्मीद में बाहर के एफडीआई इसलिए लगाते थे कि यहाँ से टैक्स फ्री पैसा लेके बाहर जाएँगे, लेकिन अब उसको क्या देना पड़ेगा, सबने बेचने चालू करे, भाई निकलो यहाँ से, यहाँ पे बहुत सारे टैक्स में उल्टे पुल्टे प्रोविजंस आ रहे हैं अब तो। उन्होंने बोला इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है, इसका मतलब सर लोगों ने बोला सर इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है, मैंने 1990 में खरीदा था शेयर दस रुपए का, आज मैं उसे एक लाख रुपए में बेच रहा हूं, बेच रहा हूं, तो क्या आप निन्यानवे हजार नौ सौ नब्बे रुपए पे टैक्स ले लोगे? इस दस रुपए की वैल्यू भी तो देखो।
गवर्नमेंट ने बोला इंडेक्सेशन नॉट अलाउड, आपको इंडेक्सेशन इस पे। फिर बाद में थोड़े देर बाद क्लियरिटी आई, हम आपको इसके लिए इंडेक्सेशन तो नहीं देंगे लेकिन फेयर मार्केट वैल्यू देंगे। इंडेक्सेशन तो नहीं देंगे हम इसके लिए, लेकिन फेयर मार्केट वैल्यू देंगे। अब confusion sir fair market value 2001 वाला दे दोगे मुझे? बोला नहीं, फैसला हम आज ले रहे हैं तो आज की डेट का जो भी फेयर मार्केट वैल्यू होगा वो इंडेक्सेशन कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन माना जाएगा। इसके बाद कोई इंडेक्सेशन नहीं मिलेगा। यानी जिसने 2019 और 2019 इसने फैसला लिया 31/1/2018, जिसने भी 31/1/2018 से पहले शेयर खरीदा है उसको फेयर मार्केट वैल्यू 31/1/2018 का दे दिया जाएगा, उसके अकॉर्डिंग करा जाएगा। और जो बाद में खरीदेगा उसके लिए कोई एफएमवी नहीं है, उसके लिए नॉर्मल प्राइस रहेगा। ये किसके लिए प्रोविजन आया था सर? लिस्टेड के लिए आया था। तो मैं एक बार यही बता दूँ लिस्टेड के लिए क्या था। अदर शेयर की बात करें तो लिस्टेड होगा। अभी मैं इसके लिए जब तक एग्जाम्पल नहीं लूँगा ना आपको ये बातें समझ में नहीं आएगी, और ये बहुत बड़ा प्रोविजन है अपने आप में। या तो लिस्टेड होगा तो लिस्टेड अगर बिफोर 31/1/2018 में है तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेना पड़ेगा एज पर रूल नंबर 112 ए, तभी आया 112 ए, उससे पहले 112 हुआ करता था, ए नाम का कोई शब्द नहीं था। तो बोला गया जो 112 ए के अंदर हमने प्रोविजन डाले उसी प्रोविजन के हिसाब से आप टैक्स निकालिए। मैंने यहां लिख दिया 112 ए क्या कहता है सर, 31 मार्च का एफएमवी ले लीजिए। और एक दो बातें कही है लेकिन जिस हिसाब से हम कर सकते हैं वो चीजें देखेंगे। अगर आफ्टर है तो sir actual cost indexation allowed नहीं है। मैंने हालाँकि यहाँ पे नहीं लिखा है लेकिन यहाँ पे बोल दिया गया कि इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है। अनलिस्टेड शेयर आफ्टर में एक्चुअल कॉस्ट और बिफोर के अंदर एफएमवी, अनलिस्टेड में तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए सर एक एग्जांपल ले लेते हैं इसके ऊपर तो समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल ले लेते हैं हम। X purchase Reliance limited share at at 100 या purchase 1000 Reliance limited share at the rate at the rate कितने का खरीदा सर? एट द रेट 100 रुपए ऑन एक चार, एक चार सॉरी, एक चार उन्नीस सौ उन्यासी, एक चार उन्नीस सौ उन्यासी एंड सोल्ड एक चार दो हजार इक्कीस, दो हजार इक्कीस एट द रेट पच्चीस सौ पर share. Fair market value एक चार दो हजार एक पंद्रह सौ पर शेयर। फेयर मार्केट वैल्यू इकतीस एक दो हजार अठारह उन्नीस सौ पर शेयर। दूसरा, X also purchase, also purchase 2000 share of H U L Hindustan Unilever at the rate पंद्रह सौ, एट द रेट पंद्रह सौ ऑन एक चार दो हजार उन्नीस एंड सोल्ड ऑन एक चार दो हजार इक्कीस एट द रेट इक्कीस सौ पर शेयर। सर इसके लिए एलटीसीजी और एसटीसीजी की बात करें तो 12 महीने का कंसीडर किया जाएगा। अभी मैं प्रोविजन भी दिखा दूँगा। सर जब कंपनी दोबारा शेयर सेल करना चाहती है तो उनको एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर, क्या हो गया, वॉइस तो आ रही है, अभी देख लेते हैं। मुझे एक बार एक क्वेश्चन कराने दो, इसके बाद डाउट ले लेंगे। एक क्वेश्चन कराने दीजिए बस। सर समझ नहीं आ रहा अच्छे से, ठीक है अभी बताते ना, सवाल कराऊँगा तभी तो समझ में आएगा, क्वेश्चन करा देते हैं तभी तो आएगा। चलिए हम पहले इस वाले पार्ट को करेंगे फिर दूसरे को। पहला वाला पार्ट जो है, सबसे पहले सेल लिखेंगे। सर सेल्स कितने का किया इसने, हजार शेयर रिलायंस के थे और उन्नीस सौ रुपए और पंद्रह सौ, बेचा कितने का लेकिन, तो हजार शेयर इंटू में पच्चीस सौ, सर कितने हो गए, हजार शेयर इंटू में पच्चीस सौ, कितने रुपए आए बताइए, पच्चीस लाख।
लेस क्या करोगे? Cost of, sir cost of acquisition में इंडेक्सेशन तो अलाउड नहीं है। सर यहाँ पे आप बताइए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में क्या लेंगे? जो रेट आपका 31/1/2018 में होगा वो लिया जाएगा, अगर इससे पहले खरीदा है तो। अब यहाँ पे मैंने एग्जामिनर में कंफ्यूज करने के लिए 2001 का भी वैल्यू दे दिया। आप सोचोगे सर 2001 से पहले खरीदा है तो एफएमबी ले ले, लेकिन शेयर वाले कॉन्सेप्ट में ये वाला एफएमबी नहीं चलता जो 2001 वाला है। उस वाले केस के अंदर स्पेशल एफएमबी आया जो कि 31 जनवरी 2018 का है। तो सर 31 जनवरी 2018 के हिसाब से देखा जाए तो 1900 मल्टीप्लाई बाय क्या था यहाँ पे, नहीं 1900 इंटू में 1000, उल्टा हो गया ये, चलो 1000 इंटू में 1900, यानी सर अब चेक करिए लॉन्ग टर्म capital gain है शॉर्ट टर्म, 12 महीने से ऊपर रखा, बिल्कुल रखा है सर, तो एल टी सी जी आएगा 6 लाख। और सर इसके ऊपर रेट जो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया वो सीधा 10% फिक्स रेट डिसाइड कर रखा है। कितने रेट डिसाइडेड है इस पे? स्पेशल रेट है 10% का। शॉर्ट टर्म पे स्पेशल रेट लगता है हमारा वो 15% का लगता है, वो हम करेंगे बाद में करेंगे, रेट capital gain के इकट्ठे ही कर लेंगे सारा, ठीक है ना। पहले केस का आंसर डन। अब दूसरे केस का, सर इसने फिर से सेल किया दूसरे केस के अंदर, कितने का खरीदा था सर? इसने 2000 खरीदा था 1500 का, 1/4/2019 में, और बेच दिया 21 में 2100 का। तो सर कितने शेयर? 2000, 2000 इंटू 2100, तो कितने होंगे? 42 lakh minus sale consideration. Sir sale consideration के अंदर, sorry cost of acquisition minus cost of acquisition. Sir cost of acquisition में क्या लेंगे? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में जो जितने का खरीदा, अगर 31 मार्च 2018 से पहले की बात है तो फेयर मार्केट वैल्यू ले लेंगे, अगर 18 के बाद की बात है तो भैया जितने का खरीदा था वही लेना पड़ेगा। तो हमने खरीदा कितने का था? तो सर 2000 इंटू में 1500, दैट इज आपका 30 लाख, जो कि आ जाता है 12 लाख, और ये भी आ जाता है एल टी सी जी। अब मुद्दे की बात है इस क्वेश्चन में, देखो क्या प्रोविजन में इंप्लीमेंट हुआ, क्या करा। अगर मान लो गवर्नमेंट बोल रहा था कि इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है, तो आपको क्या करना चाहिए था? इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है तो अगर आप ऐसा करते तो कितना नुकसान होता। आप मानते 1000 इंटू में, तो कितना लेते आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, और 25 में से एक कितने का capital gain हो जाता? 24 लाख। 24 लाख पे आपको लगभग लगभग 240 प्लस टैक्स देना पड़ता, 2,40,000। तो यही प्रोविजन मैं यहाँ समझा रहा हूँ और मैं लिख भी देता हूँ। सर अगर लिस्टेड हुआ तो लिस्टेड के केस में या तो शेयर आपने खरीदा होगा 31/1/2018 से बिफोर या खरीदा होगा इकतीस एक दो हज़ार अठारह के आफ्टर। थोड़ी सी प्रेजेंटेशन खराब है लेकिन आप समझिए, मैं यहीं पे कर देता हूँ, इसे मिटा के यहीं साफ साफ लिख देता हूँ शेयर्स वाले पे सिर्फ। सर लिस्टेड वाला या तो खरीदा होगा बिफोर, बिफोर इकतीस तीन दो हजार अठारह, तो आपको लेना है cost of acquisition as per section एक सौ बारह ए। दैट इज क्या कहता है, इसमें और भी बातें कही गई है लेकिन मैं सिर्फ उन्हीं बातों को डिस्क्लोज कर रहा हूं जो चीज अभी सिखाया जा सकता है। इसके अंदर और भी बातें हैं जो कि मैं अभी नहीं कर रहा इसके अंदर। तो सर 112 ए के अंदर होगा तो बोला गया आप उस दिन वैल्यू ले लो एफएमबी कब का, इकतीस एक दो हजार अठारह का। आप लिख लीजिए, आपके पास नोट्स है टेन ईयर के अंदर पेज होगा, वहां पे इसका इस तरीके से लिख लीजिए एरो करके। अगर आफ्टर है तो एक्चुअल कॉस्ट, और लिस्टेड शेयर में indexation not allowed. Capital gain जहां चैप्टर स्टार्ट होता है वहीं पे दे रखा होगा पहले। सर बच्चे पूछ रहे हैं टेन परसेंट क्यों? भाई रेट है टेन परसेंट। जैसे मैं पूछ लूं कि टैक्स पांच परसेंट क्यों है तो पांच परसेंट है भाई, ऐसा कोई लॉजिक नहीं है कि टेन परसेंट क्यों, रेट दिया हुआ है लॉ के अंदर। बच्चे बोल रहे हैं एक सौ छियालीस पेज नंबर पे, हाँ देखो आपके गिवन होगा। अब बताइए पहले समझ में आए नहीं आए, जो मैंने ये एग्जाम्पल भी ले लिया और मैंने उसको भी समझा दिया। पहले यहां तक देखिए शेयर्स, फिर हम आगे आएंगे शेयर्स के आगे चलेंगे थोड़ा सा, काफी टाइम लग गया इसमें वैसे। बताइए पहले कोई डाउट है यहां तक? बच्चे कह रहे हैं सर लॉन्ग टर्म पे आपने बीस परसेंट बोला था, राइट, वो नॉर्मल capital gain में, ये स्पेशल रेट है, ये स्पेशल रेट है, यहाँ पे दस परसेंट लगेगा। और बाकी रेट की चिंता मत करो, रेट मैं अलग से सारे लिखवा दूंगा किस पे क्या होता है। हमारा एक सौ ग्यारह ए है, एक सौ बारह है, एक सौ बारह ए है, सभी के रेट मैं लिखवा दूंगा। बिल्कुल ये जितने भी शेयर है लिस्टेड, रिलायंस भी लिस्टेड बताया और एच यू एल भी। मैंने सोचा नाम से आपको पता होगा थोड़ा, जिसको नहीं पता तो मैं बोल रहा हूं लिस्टेड है। बताइए एसटीटी क्या था? अरे एसटीडी एसटीटी बोला, वो समझाऊँगा बाद में, अलग से कॉन्सेप्ट लेके आऊँगा एसटीटी का। इसमें रिवर्स मॉर्टगेज करवाया था, याद रखना, इंपॉर्टेंट है थ्योरी के एस्पेक्ट से। भूल गए जो पीएनबी का एग्जांपल लिया था, जब एजेड हो जाते हैं, घर से निकाल देते हैं, कुछ बताया था, लोन ले लेते हैं, हर महीने किस्त दे देता है, फिर उसे बैंक वाले बेच देते हैं, याद आया कुछ? ऑनलाइन वाले बच्चे बोल रहे हैं याद है। यहाँ तक क्लियर है तो आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, क्लियर। चलिए सर आगे चलते हैं। शेयर्स के बाद आ जाते हैं, और क्या सिक्योरिटी होता है, डिबेंचर या बॉन्ड? सर डिबेंचर या बॉन्ड? सर डिबेंचर क्या होता है, बॉन्ड क्या होता है? बेसिकली डिबेंचर और बॉन्ड सिमिलर होता है। जब कभी भी गवर्नमेंट कंपनी आप लोगों से कर्जा लेती है तो उसको बोलते हैं बॉन्ड, और जब कभी भी नॉर्मल कंपनी आपसे कर्जा लेती है तो डिबेंचर। इतना फर्क है। आप मुझे एक बात बताइए, आप इंडेक्सेशन लेते क्यों हैं गवर्नमेंट से? आपने बोला सर सौ रुपए तब खर्च किए थे, उस सौ रुपए की वैल्यू आज सौ रुपए थोड़ी ना है, उसकी वैल्यू बढ़ चुकी है, इसलिए हमें इंडेक्सेशन मिलता है। लेकिन अगर आपको हर साल जो वैल्यू डेप्रीशिएट हो रहा है रुपीस का, उसको कंपनसेट कर दिया जाए। मान लेते हैं आपने एक हजार रुपए का एफडी कराया, इसके ऊपर आपको अगर मैं बोलूं बीस साल के बाद भी मैं आपको एक हजार रुपए दूँगा तो आप लेने को तैयार नहीं होगे।
आप मुझे एक हजार दीजिए और बीस साल बाद मेरे से एक हजार रुपए ले लीजिएगा, तो शायद लेने को तैयार, शायद क्या कंफर्म लेने को तैयार नहीं हो गए। आज आप एक हजार रुपए में कुछ चीजें खरीद सकते हो, लेकिन बीस साल के बाद शायद एक हजार रुपए में सेंटर फ्रेश आ रहा हो, हो सकता है ना, एक टॉफी ले लो आप, पॉसिबल है। तो ऐसे सिचुएशन में नहीं पॉसिबल है। आपने बोला सर इसका इंडेक्सेशन दो, उस एक हजार रुपए की वैल्यू को बीस साल बाद उतने रुपए में कन्वर्ट करो जितने का है। अगर मान लो मैं कहूँ एक हजार रुपए आज दो, हर, हर साल आपको सौ सौ रुपए ब्याज मिलते रहेंगे, तो सर बीस सालों तक तो आपको ब्याज मिल ही गया, यानी आपके रुपए का वैल्यू जो डेप्रिशिएट हुआ है उसका पैसा तो मिल ही गया। तो जब आपका रुपए का वैल्यू डेप्रिशिएट हो गया तो गवर्नमेंट ने कहा जिस लिए आप लड़ रहे थे कि आपके वैल्यू उस दिन ज्यादा था, आज उसके अकॉर्डिंग नहीं है, तो हर महीने जो आपको ब्याज मिला है that is आपका इंडेक्सेशन वाले पॉइंट को एलिमिनेट कर देता है। यानी जब कभी भी डिबेंचर, जब कभी भी डिबेंचर के ऊपर बात आएगा तो सर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन तो एक्चुअल कॉस्ट ही है, लेकिन यहाँ पे इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है सर, क्योंकि हर साल आपको इस पे इंटरेस्ट मिल रहा है। साथ के साथ इसका nature always short term capital gain माना जाएगा, लॉन्ग टर्म नहीं माना जाएगा। ऑलवेज क्या माना जाएगा, इस पे इंडेक्सेशन नहीं है। मैंने पाँच लाख रुपए का डिबेंचर छह लाख में बेच दिया, कैपिटल गेन दैट इज एक लाख, और शॉर्ट टर्म वाला रेट लग जाएगा इस पे। समझ में आई बात आपको? क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि हर साल आपको इस पे क्या मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है। वो इंटरेस्ट आपके रुपए को ही तो कंपनसेट कर रहा है, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं क्या लिखा है चार्ट के अंदर। <laughs> सर कहता है डिबेंचर और बॉन्ड में cost of acquisition shall be actual cost, indexation not allowed. मैंने हाईलाइटेड कर दिया सर, इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है। समझ में आ गई बात आपको? यानी सर हमने सिक्योरिटी शेयर्स भी देख लिए, लिस्टेड भी देख लिए। अब आ जाते हैं अदर एसेट्स पे। अदर एसेट्स में क्या आ गया? एग्जाम्पल लैंड आ गया, गोल्ड आ गया, आपका कंप्यूटर आ गया, लैपटॉप, जो भी व्हाटएवर ऑफिशियल है वो सारी चीजें। अदर एसेट्स में क्या है, जितने भी हम काम कर रहे थे अभी तक, जितने भी एग्जाम्पल हमने आज से पहली वाली क्लास में लिया था, अदर वाला लिया था, कोई शेयर्स का तो करा नहीं अभी तक, एक भी सवाल शेयर्स का नहीं करा आज क्लास से पहले, एक भी सवाल अभी तक हमने गुडविल वगैरह वाला नहीं किया हुआ है। तो हमने जितने भी करे थे ये वाले करे थे, तो ये आपको पता ही है, बस यहाँ लिखा हुआ है। कहता है आफ्टर एक चार दो हजार, अगर आप दो हजार एक दो आफ्टर लोगे तो एक्चुअल कॉस्ट, बिफोर लोगे तो fair market. Note, in case of depreciable assets then cost of WDV, furniture वगैरह प्लांट एंड, तो इस केस में क्या होता है, cost of acquisition WDV value. यानी सर अगर डब्ल्यूडीवी हुआ, यहाँ पे भी इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है, लिख लेना, डालना भूल गया मैं इस चार्ट में, लिखना चाहिए वैसे। अगर आप मशीनरी, अगर आप फर्नीचर इनको बेचते हो तो that is a capital assets, लेकिन ये डेप्रिसिएबल एसेट्स होता है, यहाँ पे इंडेक्सेशन नहीं होगा। ये भी हमेशा short term capital gain calculate होगा। इस वाले पोर्शन को मैं पीजीबीपी के अंदर कवर करवाऊँगा सेक्शन 32 के अंदर, क्योंकि वहाँ सबसे डिटेल में, और इस डेप्रिशिएबल एसेट्स पे अलग से 6 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये था पूरा का पूरा हमारा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का section. Sir cost of acquisition क्या रहा हमारा, अल्टीमेटली देखा जाए तो डिफरेंट डिफरेंट, मैं अगेन कहूँगा थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, आपको लिखना आएगा तो आप कैटेगराइज कर सकते हो। बोला गया सेक्शन 55 एक्सप्लेन करिए what is the meaning of cost of acquisition, then आप वहाँ एक्सप्लेन करोगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मींस के actual purchase cost of the assets, and आप उसके हर किसी कैटेगरी को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से डिफाइन करोगे। In case of purchase intangible assets then we will be, हम क्या कंसीडर करेंगे, cost of acquisition whether nil और actual cost, depend on situation. तो उसके साथ करेंगे। शेयर्स के ऊपर होगा तो पूरा आप एक्सप्लेन करोगे। इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा था, शेयर्स वाला। इसके ऊपर आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी होंगे। इसके ऊपर के तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन तो हम कर ही रहे हैं, इसके ऊपर के प्रैक्टिकल क्वेश्चन मान के चलो ना के बराबर आता है एग्जाम में। मैं सारी चीजें बता रहा हूं जो चीज एग्जाम से कनेक्टेड है। मैं अगर यहाँ पे बोल रहा हूं ये इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसका मतलब बिल्कुल छोड़ नहीं देना है आपने। मैं पहले ही बता दूँ किस पे फोकस ज्यादा करना है, इसलिए मैं बताता हूं सिर्फ आपको, क्योंकि कुछ ऐसी चीजों को अगर आपने जबरदस्ती फोकस किया, आप बच्चा पता चले कि ये सिर्फ सेल्फ जनरेटेड एसेट्स का बिल्कुल अच्छे से तैयारी कर लिया, शेयर्स वाला लगा लेन दिया छोड़ दो इसे, तो भैया जो नहीं आता उसको तैयारी कर लिया, जो आता है उसको आपने क्या करा छोड़ दिया। इसलिए इसको तो नहीं छोड़ना, एक पल को ये वाला पॉइंट छूट जाए चलेगा, लेकिन ये वाला पॉइंट नहीं छूटना चाहिए, सिंपल सी बात है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? फिर हम आगे चले।